Hello students, I am Priyanka Mishra, welcome back to my YouTube channel. Students, आज की इस वीडियो में हम पंजाब बोर्ड से क्लास सिक्स का Social Science से lesson number eight early man the stone age इसके क्वेश्चन आंसर्स देखेंगे। तो स्टूडेंट्स, Question answer start करने से पहले जिन भी बच्चों ने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ आप चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि आने वाली सभी वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक मिलता रहे। तो चलिए हम स्टार्ट करते हैं अपने क्वेश्चन आंसर्स। तो देखते हैं यहाँ पे हम अपना क्वेश्चन फर्स्ट। तो क्वेश्चन फर्स्ट क्या है, है? क्वेश्चन फर्स्ट है what do you know about the old age, old stone age. तो इसमें हमें क्या बताना है, हमें बताना है कि ओल्ड स्टोन एज के बारे में आप क्या जानते हैं। तो अब आंसर देखते हैं इसका। तो आंसर है आपका during old stone age the like of early man was like of sorry life of early man was like of animals. तो यहाँ पे क्या बोल रहे हैं, वहाँ पे यहाँ पे ये हो रहा है कि ड्यूरिंग जो ओल्ड स्टोन एज के दौरान जो थी, जो मैन थे उनकी जो लाइफ थी वो कैसी थी, एनिमल्स की तरह थी। He survived on whatever he could get through nature. वो कैसे सर्वाइव करते थे अपनी लाइफ को, जो नेचर के थ्रू उन्हें मिलता था उसी से वो सर्वाइव करते थे। He did not know about the fire and he ate raw meat and fruit that grew wild. तो वो क्या करते थे, उनको फायर का कोई भी नॉलेज नहीं था उस समय कि फायर मतलब आग कैसे जलाना है, पकाना कैसे है। तो वो क्या खाते थे, रॉ मीट खाते थे, मतलब कच्चा मांस खाते थे, फ्रूट्स खाते थे, वो भी कैसे, जंगली फ्रूट्स खाते थे। For hunting the animals he used weapons which are made of stones. और जो वो एनिमल्स को हंटिंग के लिए मतलब उनका शिकार करने के लिए जो वेपन का यूज़ करते थे वो क्या होता था, वो स्टोन्स होते थे। उस स्टोन को पतला काट के वो उसको वेपन बना देते थे। देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन आपको। नेक्स्ट क्वेश्चन है write five important characteristic about the Neolithic age. तो हमें यहाँ पे क्या बताना है, नियोलिथिक एज की जो पांच प्रमुख विशेषताएं हैं उनके बारे में बताना है। तो आंसर देख लेते हैं। The third and the last phase of stone age is called the neo stone, new stone of the Neolithic period. तो जो यहाँ पे, अ, थर्ड और जो लास्ट फेज था स्टोन एज का, उसे क्या कहा गया था, उसे कहा गया था न्यू स्टोन और न्यू स्टोन और कौन सा फेज का पीरियड कहा गया था, नियोलिथिक पीरियड्स कहा गया था। तो followings we are the important characteristic of the Neolithic age. तो देखते हैं इसके कैरेक्टर इंपॉर्टेंट।
तो यहाँ पे फर्स्ट क्या है? फर्स्ट है man was now living in huts, he started to cook food. तो यहाँ पे क्या था, मैन जो था वो हट्स में रहना प्रारंभ कर दिया था उसने, मतलब स्टार्ट कर दिया था। और उसने क्या बनाना स्टार्ट कर दिया था, कुक फूड भी करना स्टार्ट कर दिया था। नेक्स्ट देखते हैं, his tools were sharp and lighter in weight. यहाँ उनके जो टूल्स थे वो कैसे हो गए थे, शार्प हो गए थे और वेट में कैसे थे, लाइटर थे। थर्ड पॉइंट देखते हैं, he also learn to make vessels, vessels of clay to store his food and to cook. तो वो जो इस उसने उन्होंने क्या सीख लिया था, उन्होंने सीख लिया था मिट्टी के बर्तन बनाना सीख लिया था, जिससे वो क्या करते थे, अपने फूड को स्टोर करके उसमें रखते थे। नेक्स्ट देखते हैं, he learn to draw figures on the wall of caves to express himself. और उन्होंने पता है चित्रकारी सीख ली थी, मतलब फिगर्स बनाना सीख लिया था अपनी वॉल पर। और नेक्स्ट देखते हैं आपका last point, he also learn to make beads and used them as jewellery. क्या करते थे, उन्होंने बीट से जो, जो है अब ज्वेलरी बनाना भी सीख लिया था। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं आपका। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, what do you know about the Mesolithic age. तो यहाँ पे हमें क्या बताना है, मेसोलिथिक एज के बारे में आप क्या जानते हैं। तो मेसोलिथिक एज को हम लोग क्या हिंदी में क्या कहते हैं, हिंदी में कहते हैं मध्य पाषाण युग कहा जाता है इसे। तो देखते हैं इसका answer, the middle stone age period is called Mesolithic periods. तो जो मिडिल पीरियड था हमारा, मिडिल स्टोन एज का पीरियड था, उसे क्या कहा गया था, मेसोलिथिक पीरियड्स कहा गया था। In this period man learn to so many new things. तो इस पीरियड में जो था मैन ने जो बहुत सारी चीज़ें सीख चुकी था, सीख चुका था वो उस समय। In place of crude pieces of broken stone he started making stone weapons like axe, spears etcetera. तो उस समय क्या हो गया था, उसने स्टोन से अपने जो है जो ब्रोकन स्टोन थे उससे क्या कर, ब्रोकन स्टोन के थ्रू उसने के, के बजाय उसने क्या बनाना सीख लिया था, उसने स्टोन वेपन से जैसे कैसे सीख लिया था, आ, मतलब एक्सेस बनाना सीख लिया था, मतलब ऐसे वो, वो बहुत सारे उन्होंने वेपन्स बनाना सीख लिया था। वो जो ब्रोकन स्टोन है उसका यूज़ नहीं करते थे वो लोग। दे वर शार्पर, और कैसे होते थे वो, बहुत शार्प होते थे। He also learn then that certain types of food grains could be stored for a long time and a make small huts. और इन्होंने क्या सीख लिया था, इन्होंने जो है, अ, कई प्रकार के जो ग्रेन्स होते हैं उसको किस तरीके से, अम, लॉन्ग टाइम तक उसको मतलब हम स-, अ, स्टोर करके रख सकते हैं, और छोटी-छोटी झोपड़ियाँ भी वो बनाना सीख गए थे। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं आपका, नेक्स्ट क्वेश्चन है how did the invention of wheel helps man. तो यहाँ पे हमको बताना है कि जो व्हील्स होते हैं उसके आविष्कार से, मतलब उसके इन्वेंशन से मनुष्य को, ह्यूमन को किस प्रकार की हेल्प मिली है। तो आंसर देखते हैं इसका। With the discovery of wheels the man learn to carry load easily. तो इस डिस्कवरी ऑफ व्हील्स मतलब व्हील के आविष्कार से उसको क्या में आ गया था, उसको ये मैन को ये आ गया था कि वो जो है भारी भारी जो लोड होता था, सामान होता था, उसको इजीली क्या करता था, कैरी कर सकता था। He learn making vessels with the help of wheels. और उन्होंने क्या सीख लिया था, व्हील्स के थ्रू क्या सीख लिया था, वेसल्स भी सीख लिया था उन्होंने। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं आपका। नेक्स्ट क्वेश्चन है write a notes on cave painting. तो हमें क्या लिखना है यहाँ पे, केव पेंटिंग के बारे में नोट्स लिखना है। तो आगे देखते हैं इसका answer. The early man learn to express his artistic instincts by drawing figures on the wall of caves with the help of pigment and pointed stone. तो यहाँ पे क्या था, यहाँ पे जो है जो मैन है उसने जो है आ, आ, अपनी जो क-, मतलब ड्राइंग है उसको व्यक्त करना, मतलब उसको फिगर को जो उनके मन में होता था वो फिगर को व्यक्त करना वो सीख गए थे कि अपने मन की बातें वो फिगर, चित्र बना के वो बता सकते थे। और इसके लिए वो क्या करते थे, इसके लिए जो है वो न, जो अ, इस पॉइंटेड स्टोन्स वगैरह होते थे उसकी हेल्प से क्या करते थे, गुफाओं की दीवारों पर वो पेंटिंग करते थे। तो many times they are only line drawing, कितनी बार तो वो बस क्या करते थे, लाइन की ड्राइंग करते थे। He drew the figures of animals, human beings and hunting scenes. Such drawing are found at Bhimbetka in Madhya Pradesh. तो उन्होंने जो भी प्रकार की, जिस भी प्रकार की पेंटिंग की थी अपनी हंटिंग में, वो सब कहाँ पे, वो ड्राइंग अभी भी कहाँ पर है, भीमबेटका मध्य प्रदेश में है। मैच द फॉलोइंग देख लेते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन आपका। तो मैच द फॉलोइंग है, पैलियोथिक एज क्या था, उसमें क्या थे, केवमैन थे। मेसोलिथिक एज में क्या था, मिडिल स्टोन एज था। अ, भीम बैठका केव पेंटिंग के लिए था। हंटर गैदर्स क्या था, ओल्ड स्टोन एज था। अब ट्रू फॉल्स देख लेते हैं आपके। ट्रू फॉल्स है, man ploughed field for agriculture in old stone age, तो इसका आंसर क्या होगा आपका, रॉन्ग होगा। नेक्स्ट देखते हैं, cave painting of stone age are found of many places. तो केव पेंटिंग जो स्टोन एज में थी कई जगह पे वो, म, मिलती थी, तो ये इसका आंसर क्या होगा, राइट होगा। Cave Neolithic period means modern times, तो नियोलिथिक पीरियड्स मॉडर्न टाइम नहीं था, तो ये इसका आंसर क्या होगा, रॉन्ग होगा आपका। तो स्टूडेंट्स इसके जितने भी क्वेश्चन, क्वेश्चन आंसर्स थे मैंने आपको करा दिया है। नेक्स्ट वीडियो में मैं नेक्स्ट चैप्टर के साथ मिलूंगी। अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगती है तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिए। Bye bye students, take care.